एकादसी तिथी के दिन भगवान स्रीहरी विश्णू और मालक्ष्मी दोनों की विशेस अराधना पूजा की जाती है नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं धर्मासर्माग जीवन में भला धन किसे नहीं चाहिए और इसी लिए हम खास दिनों में खास प्रियोग करते हैं ताकि मालक्ष्मी परसन्न होकर हम पर धेर सारे थन, खुसिया, सुख, संपत्ति बरसाए ऐसे में एकादसी कीती थी जो स्रीहरी का दिन है और एकादसी के दिन स्रीहरी परसन मुद्रा में रहते हैं और उनके साथ हैं मालक्षमी जब भी आप पूजा करें एकादसी के दिन तो स्रीहरी और मालक्षमी दोनों की ही एक साथ करें अकेले-अकेले पुजा करने से आपको पुजा का फल पूरा नहीं मिलता अधुरा ही मिलता है इसलिए जब भी पुजा करें साथ में मालक्षमी के स्रीहरी की ही पुजा करें अब हम चुकी बात कर रहे हैं एकादसी के दिन चावल के डब्बे में रख दें आखिरेसी कौन सी वस्तु है जो एकादसी की तिथी पर अगर रखी जाए तो जीवन में सब कुछ आने लगता है देखिए एकादसी तिथी के दिन चावल नहीं खाना चाहिए हर कोई जानता है लेकिन मालक्ष्मी को चावल बहुत पसंद है और साथ ही मालक्ष्मी को पसंद है हल्दी और कुमकुम चान्दी तो आज हम एक छोटा सा परियोग बताएंगे किसी भी एकादसी के दिन आप एक छोटा सा काम कीजिए क्या करेंगे जब आप असनान बेगर करकर स्रीहरी मालक्ष्मी की पूजा करेंगे तब मालक्ष्मी को एक चान्दी का सिक्का भेट करें और पित करें और ये चांदी का सिक्का आप कोई भी सिक्का आपके घर में पड़ा हुआ है उसको धोकर गंगा जल से सुद्ध करके अरपित कर दें मालक्ष्मी के सामने रखें किसी पात्र पे अब इस पर थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा कुमकुम अरपित करें फिर आप इस सिक्के को मालक्ष्मी का आसिरवाद समझ कर आप अपने घर के जहां पर चावल का डबा है जिससे आप निकाल कर रोज चावल बनाती है जहां आपने श्टोर करके रखा होगा है वो नहीं जहां आप कीचन में थोड़ा थोड़ा रखते होंगे न निकाल के खान नहीं होगा यह बहुत आजमाया हुआ है और जीवन में बरकत होने लगती है धन की कमी नहीं होती करजों से कस्टों से मुक्ति मिलती है और हर जगह आपकी तरक्की होती है अब जब आप चावल बना रहे हैं आपके चावल आप निकाले हैं धोने के लिए उसको बनाने के लि घर तक पहुँच चुकी है सिंपल उपाय है पर करिएगा जरूर क्योंकि इस उपाय को करने से लक्ष में स्थिर हो जाती है अब इसको बदलेंगे कब किसी भी एकादसी को दिन रखेंगे तो जरूर देखिए सबसे पहली बात जरूरी नहीं है कि हर एकादसी को आप सिक्का डाल सकते हैं और वो सिक्का चांदी का होगा लेकिन इस सिर्फ डाल के आप भूल नहीं सकते इसके प्रियोग होते हैं आपको तो पता है महिने में दो एकादसी आती है सुकलपक्षकी और कृष्णपक्षकी लेकिन एकादसी का ब्रत रखने से मन की समस्याओं से आप बच सब्सक्राइं टूए तो यह जो सिख्का है इसको आप घर चावलव का डबा डबा है उसमें आपको डालना और इस सईक्क्राइब को पुझा перв मालक्ष्मी की पूजा होगी तigning do pail के इंगे तो जीवन की बहुत सारी सब्सक्राइग मुझान निकलेंगे और उसी सिक्का को फिर से आप चावल में डाल देंगे यानि कि इसी सिक्का को आपको दिपावली में निकालना है अच्छे से गंगा जल से सुद्ध करके आप इसकी पूजा करके मां को अर्पित कर दें और फिर चावल में डाल दें यानि ये जो आप चावल में डालेंगे हैं तो आपकीए घर में अनधर्य वस्तिकी कमी कभी नई होगी गढ़ी है कि घर में खुजी आने लगी है बरकतता लेगा कि किसी भी एकादसी को कर सकते हैं कि UFOAm esther самой कथा Menshase to और फिर आपसे मिलेंगे बहुत सारी बाते करेंगे हर हर महादेव अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब करें और ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट www.granddhromasmag.com गूगल पर आ सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आप video मिल जांगा और अपूत अपनी भासा में अब वारती भासा में वेबशाइट का अनद उठाएं जब वेबसाइट पर आएंगे तो उपर में क्लिक बॉक्स में आप्लिक कीजिए और technique puis शुनिए